भारत पाक युद्ध 1971 के शौर्य नायक ब्रिगेडियर कुलदीप सिंग चांदपूरी का जन्म 22 नवंबर 1940 को मौंट गुमरी पंजाब में हुआ था जो अब पाकिस्तान में है 120 जवानों की अगवाई करने वाले कुलदीप सिंग चांदपूरी ने सन 1971 में लौंगे वाला पोस्ट पर 3000 पाकिस्तानी सनिकों को धूल चटा दी थी चात्रकाल से NCC में सक्रिये रहे कुलदीप सिंग सन 1962 में सेना में भरती हुए सन 1965 और सन 1971 दोनों युद्धों में उन्होंने भाग लिया और अपनी वीर्ता से दुश्मनों के चक्के छुड़ा दिये थे युद्धों के बारे में बताते हुए उन्होंने एक इंटर्व्यू में कहा था कि 3000 पाकिस्तानी सनिकों और लगभग 50 टैंकों ने हमें घेर लिया था गुरु गोबिन सिंग जी और चारों साहिबजादों की उदाहरण देकर उन्होंने सभी जवानों को प्रेड़ना दी तब गुलदीब सिंग चांदपूरी मेजर रैंक पर कारे रत थे उन्होंने दो दिनों तक बड़ी ही बहादुरी से पाकिस्तानी फौज को रोक रखा था वायू सेना की सहायता आने पर युद्ध शेतर पर द्रिशी परिवर्तित हुआ शौरी की बात है कि हमारे 120 जवानों ने निडर्ता से हजारों पाकिस्तानी फौज का स्थामना किया था सन 1997 में बॉलिवुड फिल्म बॉर्डर में ब्रिगेडियर कुलदीब सिंग चांदपूरी जी की भूमिका सनी देवल ने निभाई थी ये फिल्म 1971 युद्ध पर आधारित थी महावीर चक्र और विशिष्ट सेवा मंडल से अलंकरित ब्रिगेडियर कुलदीब सिंग चांदपूरी जी ने मोहाली में 17 नवंबर 2018 में आखिरी सांस ली थी शौर्य नायक ब्रिगेडियर कुलदीब सिंग चांदपूरी जी की जन्म जहनती पर समस्त आएमसी परिवार उन्हें सल्यूट करता है भारत माता की जय वंदे मातरम गुड़ आएमसी अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और जादा से जादा शेयर करें